करनाल के साई मंदिर चौक पर तेज रफ्तार थार का कहर देखने को मिला है, जहां पर एक्टिवा सवार व्यक्ति को थार चालक करीब 200 मीटर तक घसीटता हुआ लेकर गया। वहीं एक्टिवा थार गाड़ी के टायर में फंसकर रह गई। आरोपी को पुलिस ने करीब डेढ़ किलोमीटर दूर निर्मल कुटिया चौक पर पकड़ लिया। इस दर्दनाक हादसे में एक्टिवा सवार की मौके पर ही मौत हो गई। पचास वर्षीय मृतक हरवंश गोविंद करनाल के सेक्टर पांच के रहने वाले थे, जो सुबह एक्टिवा पर सवार होकर काम पर जा रहे थे। हरवंश किसी प्राइवेट कंपनी में जॉब करते थे और अपने परिवार का पालन पोषण करते थे। जब वह साई मंदिर के पास चौक पर पहुंचे तो पीछे से आ रही एक तेज रफ्तार थार उसे एक्टिवा सहित घसीटते हुए लेकर गई। करीब 200 मीटर दूर हरवंश साइड में गिर गए और थार चालक एक्टिवा को गाड़ी के साथ लेकर फरार हो गया। जब यह हादसा हुआ तो लोगों ने तुरंत सेक्टर बत्तीस तैंतीस थाना पुलिस को इसकी सूचना दी। जब थार चालक एक्टिवा को घसीटते हुए लेकर जा रहा था तो निर्मल कुटिया चौक के पास गाड़ी का टायर फट गया, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को पकड़ लिया। सेक्टर बत्तीस तैंतीस थाना के जांच अधिकारी ने बताया कि थार गाड़ी पर अभी कोई नंबर नहीं है। देखने में लगता है कि गाड़ी को एक दिन पहले ही खरीदा गया है। पुलिस ने गाड़ी चालक को हिरासत में ले लिया है। परिजनों की शिकायत के आधार पर आगामी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम की कार्रवाई भी शुरू कर दी है।